नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा बच्चों के बारे में बच्चों के बारे में जानकरी दूँगा अगर आपके घर में एक साल से लेकर पांस साल की एज के बच्चे हैं और उन्हें बार-बार सरदी, खासी जुखाम, निमोनिया, चेश्ट प करती है बच्चों का अगर आपके बच्चों को यह सभी बीमारी हैं इनकी आज मैं आपको अंग्रेजी यानि के ऐलोपैटिक मेडिसीन के बारे में जानकरी दूँगा आप मेरी इस वीडियो में लगातार बने रहे मैं डोक्टर आकास्तैनी दोस्तों सभी के घर में छोटे बच्चे होते हैं अभी विंटर सीजन चल दा है सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इस मौसम में अकसर कर छोटे बच्चों को सर्दी लग जाया करती है सर्दी के करण उनको फीवर जुखाम खासी निमोनिया च्छती में पेन यह सभी हो जाया करती है और साती साथ दोस्तों अगर आपके बच्चे को सर्दी लगने की वेज़े से आपकी बच्चे की च्छती में से घड़गड किया जाती है और उसे कफ यानि के बलगम भी बनावा है और साती साथ दोस्तों अगर आपके बच्चों के सर्दी लगने की वेज से गले में प्रोबलम हो जाती है यानि कि टोनसील पक जाते हैं और साथ-साथ आपके बच्चे की छाती में गड़गडाट की वा जाती है और साथ-साथ अगर आपका बच्चे को फीवर है और उसे यूरिनी ट्रैक इनफेक्शन है यानि कि यूटियाई इनफेक्शन है बार आपके बच्छों के बीमारी करोनिक है या एक्यूट है यह मेडिसिन दोनों में काम करेगी दोस्तों मैं आपको मीड़िसिन का नाम बताओंगा क histor inevitable जिसे आप देने से यह बीमारी ठीक यह ड्राइ सिरफ यह ड्राइ सिरफ आता है इसकी मैं आपको पिक्चर भी दिखा दूगा और यह मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूं यह कैसा दिखता है देखिए यह ऐसा दिखता है और इसकी ऐसी फाइल आएगी कंच की फाइल आईती है इसकी इसके इसमें आपको क्या काम करना है इसमें आपको होट वाटर यानि के गरम पानी करके थोड़ा सा ठंडा करके फिर इसमें डानना है वो इसमें आपको लाइन दे रखिया है यहाँ पर इसमें लाइन तक आपको वाटर डानना है वाटर डानने के बाद इसको आपको सेक करना है सेक का मतलब हिला अगर आपके बच्चे तीन साल से लेेके 5 साल के बीच में तो आप इसे डियेज्ट में दे सकते हैं न Fighter में आता है यह Cap 20 그게 साथ है मेरे पास यह आपको फिर आपको सूम्जी में देना है और इसकी आपको अगर आपके बच्चे एक साल से तीन साल के बीच में हैं और एक साल के हैं तो आपको इन्हें सिर्फ थिर्यमल देना है यह आपके पास कोई ड्रोपर पड़ा हुआ आप ड्रोपर से भी दे सकते हैं अगर आपके पास छोटी चम्मच है तो आप छोटी चम्मच से भी दे सकते हैं आपको एक साल से तीन साल के बच्चे के लिए यह आपको थिरी अमल यानि के छुटी चम्मच देनी है सुबह, दोफैर, स्याम, तीन टाइम यह आपको यूज कराना है और अगर आपके बच्चे तीन साल से पांस साल के एज में हैं तो उन्हें आप एक बड़ी चम्मच भी दे सकते हैं यानि के पांच अमल दे सकते हैं सुबह, पांच अमल दोफैर में, पांच अमल सामगो, और आपको यह एंटिबाइटिक सीरफ केवल पानी के साथ देना है, बहुत से पेरेंट्स क्या काम करते हैं, जिने जानकरी नहीं होती, इस सीरफ को वो जूस की साथ भी देते हैं, यह एक ऐसा एंटिबाइट डेकर जो जूस की साथ रियक्शन कर जाएगा, और मैं इसे आप किस-किस मेडिसीन के साथ दे सकते हैं, यह भी बताऊंगा, और आप इसे एंटिबाइटिक सीरफ को केवल पानी की साथ दे सकते हैं, दिन में को तीन बार, शिफएगगी मैडिसीन की साथ-साथ आपको ये second medicine लेनी है इसका नام है Chest and Cold DS Stirup ये Cipela Company का है इसका रियर्ट बहुत अच्छा है ये उस मैडिसीन की साथ-साथ देना है अपने बच्चों को आपको इसकी आपको क्या गाम करना है? यह आपको ऐसी फाइल में आएगा 60 ml की फाइब में आएगा यह सिरफ आपको ले लेना है और अगर आपके घर में बच्चे एक साल से दो साल के बीच में हैं तो आपको इस सिरफ की 3-3 ml डोज देनी है दिन में को 3 वार यह भी पानी के साथ है अगर आपके बच्चे की एच तीन साल से लेकर पांस साल के बीच में हैं तो आपको इस सिरफ की सिफाइग जिम सिरफ के साथ आपको देनी है इसकी 5-5 डोज यानी के एक बड़ी चमच लेने का तरीचर का यही है आपको ये वाटरा की साथ ही देना है और सिफेक जिम सिरप भी वाटरा की साथ ही देना है आपको ये दोनों सिरप मेडिकल से ले आने है और आपको ये कैसे देने हैं सबसे पहले आपको सिफेक जिम सिरप देने के एक चमच एक चमच देना है उसका उसे खिलाने के बाद आपको ये अंग्रेजी मेडिसीन है इसे आप खाना खाने के बाद बच्चों खिलाने के बाद ही यूजी कर सकते हैं इसके आपके बच्चे पे बहुत ही अच्छी एफेक्टिव रिजल्ट आएंगे डॉक्टर से भी कंसर्ट कर सकते हैं अगर आप मेर मेरे दुवारा दे गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को आज सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही नॉलिजबल वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूंगा आप मेरे चैनल में जाकर अपनी बीमारी से रिलेटिड वीडियो को सर्च कर सकते हैं और आप अपनी बीमारी के बारे में जान सकते हैं मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ठैंक्यू सो मच